हलो दोस्तों असलाम वालेकुम कैसे हो आप लोग आज हम निकल चुके हैं मदिना से जद्द के लिए क्योंकि आज हमारी फ्लाइट है रात की जो कि दिल्ली जाएगी और आज मैं आपको दिखाऊंगा यहां पे देखो यह पूरा अभी असर की नमाज के लिए रुके थे इस कि अभी गई बहुत स्पीड से मैट्रो और आपको मैं दिखांगा एरपोर्ट और अब चलते हैं सिद्धा है एरपोर्ट के लिए यहां से और यह आचुके हैं चद्द हैरपोर्ट पर जो कि हमारी बस लेके जा रही है हमारी फ्लाइट तक चुके इंडिकों ह्लाइट हैं दिल्ली एरपोर्ट पर पहुच जाएंगे हम दिखाऊंगा मामको रास्ते का भी और यहां से देखो यह जद्दा एरपोर्ट है बहुत बड़ा एरपोर्ट है काफी बड़ा देखें आप और फ्लाइट में बैठने के बाद भी आपको मैं दिखाता हूं कर दोस्तों हमारी फ्लाइट निकल चुकी है रन्वे पर आ गई है फ्लाइट जद्दे के और आप यहां से रवाना होने वाली है थोड़ी थोड़ी स्पीड से चल रही है अभी आप नजरा देखना जब फ्लाइट ऊपर जाएगी तब देखना नीचे का हिस्सा क्या खूब सुरत नजरा दिखाई देगा आपको अपको भी जब देखना मुड़ी आपको अभी देखना ऱ्द आपको बहुबड़ी को लिए प्लाइट कि तापक। झालेज़ी लोईँ झालेजया है समय झालेज़ी झाले त heav जाले। झाल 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 यह देखो दोस्तों नीचे का नजारा उठके यह हमारी फ्लाइट काफी बड़ा एरपोर्ट है बहुत ही बड़ा यहां पर तो दिल्ली का एरपोर्ट काफी बड़ा है मगर यहां पर तो बहुत भी बड़ा एरपोर्ट है दुबाई कभी इतना बड़ा एरपोर्ट ने लगा मेरे को इतना बड़ा यहां का एरपोर्ट है और फ्लाइट तो चड़ गई उपर अभी मैं आपको दिखांगा उपर का हिस्सा बड़ा है झाल झाल कि देखो दोस्तों यह नजारा जो कि आसमान में कैसा सुबह का मौसम दिखाई दे रहा है क्योंकि हमारे इंडिया में और सौधी अरब में डाही गंटे का फरक है कि अभी क्योंकि हम यह साड़े दिन बजे निकले थे तो अभी इंडिया में 11 बजे फ्लाइट पहुच जाएगी सुबह 11 बजे आप यह नजारा देखो कितना खुब्सुरत तुम्स निकलने वाला है क्या बोला है एप अईसा नेचे से तो नजारा नहीं दिम लगा देखने के लिए कि वोगी पर दूसर नहीं बहुत होता आप यह देखो क्या लब खूसरत है पूज़ता है अब देखो दोस्तों तर्टीन निकल चुगा है पुरा और कासियत तक बिकल चुगा है आप यह देखो ऐसा लग रहा है ना जिसा के लाइट चली ने रही यह की जगर फीवी है देखने में इसा लगता है अब बादलों के ऊपर ऐसा लगनी रहा होगा आपको जिसा कोई जाच चल रहा है ऐसा लगा है कि एक ही जगर रुके है देखो बादल कितने नीचे हैं हमसे और नीचे से देखो दो इतने ऊपर दिखाई देते हैं बादल अब बहुत एक खुशुरत नजारा है यहां का और एक घंटे बाद हम दिली पहुंच जाएंगे दिखाता हूं आपको दिली का भी ऐरपोर्ट देखते रहें और दोस्तों इसी के साथ हम दिली इंटरनेशनल एरपोर्ट पे पहुंच चुके हैं हमारी फ्लाइट लैंड कर गई है आप यह देखें दिली का रनवे यह विस्तार आइरलाइन्स और और हमारी फ्लाइट है इंडी को दीरे दीरे अपने रेस्टेंड की तरफ जहां पर इसको रुपना है और बस दोस्तों वीडियो आज के लिए तनी बाकी नई वीडियो कर लाइक थेंक यू कि बाई